जैसे जैसे चुनाव का समय नजदीक आता चला जा रहा है, वैसे ही राजनीतिक तापमान चरम सीमा पर तेज होता चला जा रहा है। आगामी लोकसभा चुनाव 2024 की रणनीति मजबूत करने पूर्व डिप्टी सीएम Tarkishor Prasad भागलपुर पहुंचे और उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के भागलपुर इकाई के दर्जनों पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं से चुनाव को लेकर कई बिंदुओं पर वार्ता की, जिसमें पार्टी की मजबूती बने और एनडीए बिहार में 40 में 40 सीट लाए। इसी बाबत भागलपुर पहुंचे पूर्व डिप्टी सीएम Tarkishor प्रसाद ने RJD के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को जमकर घेरा और उनकी कई कमियां मिनट में गिना दी। तारकिशोर प्रसाद ने कहा कि लालू प्रसाद यादव की स्थिति खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली हो गई है, क्योंकि जिस प्रकार से उन्होंने कई भ्रष्टाचार को अंजाम दिया है, सत्ता उनसे दूर होती चली गई है।
हमारी सरकार बने तो वो 400 से ज़्यादा सीटों पर हम चुनाव जीते। और स्वाभाविक है कि जब 400 सीटों से ज़्यादा की हम बात करते हैं तो हमारे जितने सहयोगी दल हैं उनकी भी जीत हमें सुनिश्चित करनी होगी, इसलिए कोई कठिनाई अंततः तो वो एनडीए के ही हमारे साथी होंगे।
सर एक लास्ट सवाल है, lalu yadav को लेकर लगातार जिस तरह से आपत्तिजनक टिप्पणी कर रहे हैं, कभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जिस तरह से बाल नहीं हुआ है।
देखिए, वो खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे की हालात उनकी हो गई है, क्योंकि जिस प्रकार से उन्होंने कई भ्रष्टाचार को अंजाम दिया, सत्ता उनसे दूर होती चली गई। इस बार वो महागठबंधन की सरकार बनाने में सफल हुए थे, लेकिन नीतीश कुमार जी समय से चेत गए और फिर अब हमेशा के लिए उन्होंने एनडीए के साथ अपना रिश्ता जोड़ा है। तो उनके टिप्पणियों से भारतीय जनता पार्टी या एनडीए को कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, <clears throat> क्योंकि जो हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, उनका पूरा भारतवर्ष एक परिवार है और लालू प्रसाद जी तो परिवारवाद के पोषक हैं। उनका जो आरक्षण है वो आरक्षण की बात करते हैं, लेकिन उनका आरक्षण अपनी पत्नी तक सीमित है, उनका आरक्षण अपने पुत्र तक सीमित है, उनका आरक्षण अपनी बेटी तक सीमित है। अगर दल के अपने परिवार से बाहर के लोगों को शीर्ष नेतृत्व दें तो समझ में आएगी कि वो।
वहीं उन्होंने कहा कि lalu yadav की टिप्पणियों से भारतीय जनता पार्टी और इंडिया को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पूरा भारतवर्ष ही एक परिवार है। राष्ट्रीय जनता दल के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पर उन्होंने बरसते हुए कहा कि lalu yadav एक परिवारवाद के पोषक हैं। वो जो आरक्षण की बात करते हैं, उनका आरक्षण उनकी पत्नी, पुत्र और बेटी तक सीमित है। अगर अपने पूरे परिवार से बाहर के लोगों को शीर्ष नेतृत्व दें तो समझ में आएगा कि वो देश के हित के लिए सोचते हैं। भागलपुर से अंजनी कुमार कश्यप की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।